तो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम क्वांटम संख्या पर आधारित कुछ प्रश्नों को करेंगे कि क्वांटम संख्या पर आधारित किस प्रकार के प्रश्न आते हैं। लास्ट लेक्चर में हमने क्वांटम संख्या, मुख्य क्वांटम संख्या और उपकोष के बारे में जाना। तो आइए देखते हैं सबसे पहले कि परमाणु की संरचना ली है। यहां पर जो पहला शेल जिसे हम कोश भी बोलते हैं, यहां पर हम इसे शेल यानी कोश बोलते हैं। तो हमने देखा कि अगर n की वैल्यू वन है तो यह K कहलाएगी, L, M और N होता है। तो यहां पर हमने देखा कि K L M N हमारा प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, K L M N हमारा प्रिंसिपल क्वांटम नंबर के बारे में बताता है। तो यह मुख्य क्वांटम संख्या है। फिर हमने देखा कि n की वैल्यू के लिए L की वैल्यू भी होती है, L जिसे हम एजिमुथल क्वांटम नंबर या उपकोश भी बोलते हैं। तो यहां पे हमने देखा कि अगर n की वैल्यू वन है तो L की वैल्यू जीरो होगी, एक कम होती है। तो यहां पर अगर n की वैल्यू थ्री है तो L की वैल्यू जीरो, वन और टू होगी। N की वैल्यू अगर फोर है तो L की वैल्यू जीरो, वन, टू और थ्री होगी। ये चीजें हमने समझा। फिर हमने देखा कि L की वैल्यू अगर जीरो, वन, टू, थ्री और फोर होती है तो यहां पर इनके लिए कुछ संकेतों का उपयोग किया जाता है। जैसे जीरो को हम S के माध्यम से, वन को हम P के माध्यम से, टू को हम D के माध्यम से, थ्री को हम F के माध्यम से दर्शाते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम किस प्रकार इन चिन्हों का उपयोग करते हैं। तो देखिए बच्चों, अब आगे बढ़ते हैं। फिर हमने देखा कि यहां पर n की वैल्यू अगर वन है और L की वैल्यू जीरो है और इन दोनों को अगर एक साथ लिखे तो वन एस, फिर हम इसे टू एस और टू पी लिख सकते हैं क्योंकि जीरो का मतलब एस होता है और वन का मतलब पी होता है। फिर यहां पर थ्री एस, थ्री पी और थ्री डी लिखा हमने। फिर हमने n की वैल्यू अगर फोर है, जीरो वन टू थ्री, तो ये होगा आपका four S, four P, four D और फोर एफ। तो इस प्रकार हम संकेतों का उपयोग मुख्य क्वांटम संख्या के साथ करते हैं। हम और इसे आगे अच्छे से डिस्कस करेंगे कि किस प्रकार यहाँ पर जो कक्षक है, यहाँ पर एस, पी हमारे कक्षक कहलाते हैं, ये हमारे कक्षक कहलाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कोश के अंदर होते हैं, तो इन्हें हम सब लेवल्स या सब्सिडरी क्वांटम नंबर भी बोलते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हम आगे डिस्कस करेंगे आगे के लेक्चर्स में, बट यहाँ पर हमें प्रॉब्लम को कैसे अप्रोच करना है, कैसे सॉल्व करना है, आइए उसे समझते हैं। तो यहाँ पे लिखा है कि एस पी डी एफ संकेतों का उपयोग करिए और क्वांटम संख्या वाले कक्षक के बारे में बताइए। तो देखिए यहाँ पे टू।
और L का मतलब वन, तो यहाँ पे S P D F zero one two three, तो इसका अर्थ होगा टू पी, इसका अर्थ होगा फोर एस, इसका अर्थ होगा फाइव एफ। और ठीक उसी प्रकार अगर n की वैल्यू थ्री है और L की वैल्यू टू है, इसका मतलब होता है थ्री डी। तो इस तरह के क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। बहुत आसान क्वेश्चन है और ये ncert के क्वेश्चन है जो आपके लिए बहुत उपयोगी है और आपको ncert के क्वेश्चंस भी सॉल्व करने चाहिए क्योंकि एग्जाम में यहाँ से बहुत क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फिर बात करते हैं यहाँ पर, आप देखिए ये वन एस, ये आपका एस पी डी एफ को हम जीरो वन टू थ्री, यहाँ पे एल देखिए यहाँ पे L की वैल्यू अगर जीरो वन टू थ्री है तो हम उसे एस पी डी एफ के माध्यम से दर्शाते हैं। तो यहाँ पर आपका ये थ्री पी हो जाएगा, ये आपका यहाँ पे फोर डी और यहाँ पर ये आपका फोर एफ हो जाएगा। तो इस तरह हमने इन क्वेश्चंस को सॉल्व किया। आगे देखते हैं बच्चों की one P two S two P three F में कौन सा कक्षक संभव है, कौन सा कक्षक संभव है। तो देखिए यहाँ पे n की वैल्यू वन है, n की वैल्यू वन है और यहाँ पर n की वैल्यू टू है, n की वैल्यू टू लिख दिया हमने। हमने यहां देखा n की वैल्यू थ्री है। तो अब देखते हैं यहां पर L के लिए कौन कौन सी वैल्यू पॉसिबल है। तो L के लिए यहां पर जीरो वन पॉसिबल है, यहां पर जीरो वन और टू पॉसिबल है, क्योंकि हम जानते हैं कि जो हमारा सब लेवल यानी जो उपकोष होता है उसकी संख्या n से हमेशा एक कम होती है। तो यहां पर हमने देखा कि अगर n की वैल्यू फोर है तो L की वैल्यू जीरो वन टू और थ्री होगी। हमेशा L की वैल्यू जीरो से शुरू होती है और n माइनस वन पर जाकर समाप्त होती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे याद रखना बहुत जरूरी है। तो बच्चों देखिए अगर हम वन और जीरो को साथ में लिखें तो यह वन एस बनाएगा, ये टू एस और टू पी बनाएगा, ये आपका थ्री एस थ्री पी और थ्री डी बनाएगा। तो हमें क्या समझ में आता है कि अगर n की वैल्यू वन है, n की वैल्यू वन है तो यहां पर सिर्फ वन एस कक्षक बन सकता है, मतलब वन पी कभी नहीं होगा, टू एस टू पी और थ्री एफ भी यहां पर बच्चों नहीं होगा, क्योंकि हमने देखा थ्री एस थ्री पी और थ्री डी पॉसिबल है, मतलब यहां पर थ्री एफ और वन पी नहीं कक्षक बनेंगे, ये कक्षक बनना असंभव है। तो इस तरह के क्वेश्चंस को हमने समझा। अब देखिए यहां पर फटाफट इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। यहां पर ये आपका वन एस, ये आपका टू एस, ये आपका टू पी, यहां पर थ्री एस थ्री पी, ये आपका थ्री डी होगा कक्षक, ये आपका फोर एस फोर पी, यहाँ पे आपका फोर डी और यहाँ पे आपका देखिए यहाँ पे S p d f zero one two three, यहाँ पे एल की वैल्यूज होगी, तो यहाँ पे अगर एफ की वैल्यू थ्री है, एल की वैल्यू थ्री है, तो ये आपका फोर एफ होगा। तो इस तरह हमने क्वांटम, मुख्य क्वांटम संख्या और आपका एजीमुथल क्वांटम संख्या, जिसे हम सब्सिडरी क्वांटम लेवल भी बोलते हैं, एजीमुथल क्वांटम नंबर भी बोलते हैं, उस पर हमने कुछ आधारित प्रश्न किए। तो यहाँ पर उपकोश के बारे में हमने समझा और हम जानते हैं कि यहाँ पर कोश की बात की जाए तो n equal to one two three four होता है, जिसे हम के, एल, एम और एन बोलते हैं, लेकिन यहाँ पर ये उपकोश कहलाते हैं। तो यहाँ पर उपकोश में हमने समझा कि जब आप कोश की वैल्यू को उसके एजीमुथल क्वांटम नंबर के साथ लिखते हैं तो वह उपकोश के संकेत बनते हैं। थैंक यू सो मच. आपको ये लेक्चर कैसा लगा हमें ज़रूर बताइए और इन सवालों को प्रैक्टिस करिए। धन्यवाद।